Financial planning. Ayurvedic franchise business के लिए वित्तीय योजना कैसे बनाएं? वित्तीय योजना आपके व्यवसाय के लिए एक रोड मैप है। यह आपको अपने वित्तीय प्रदर्शन को ट्रैक करने, उन क्षेत्रों की पहचान करने में मदद करता है जहां आप सुधार कर सकते हैं और अपने व्यवसाय के बारे में सूचित निर्णय ले सकते हैं। यहाँ आपके Ayurvedic franchise business के लिए वित्तीय योजना बनाने के स्टेप्स दिए गए हैं। लक्ष्य निर्धारित करें। आप अपने बिजनेस से क्या हासिल करना चाहते हैं? क्या आप सेल बढ़ाना चाहते हैं, अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हैं या प्रॉफिट बढ़ाना चाहते हैं? एक बार जब आप अपने लक्ष्य जान लेते हैं तो आप उन्हें प्राप्त करने में मदद करने के लिए एक वित्तीय योजना विकसित करना शुरू कर सकते हैं। अपने खर्चों का अनुमान लगाएं। आपके फिक्स्ड एक्सपेंसेस क्या है, जैसे रेंट और सैलरी, और आपके वेरिएबल एक्सपेंसेस क्या है, जैसे marketing और विज्ञापन। यह महत्वपूर्ण है कि आपको खर्चों की अच्छी समझ हो ताकि आप उसी के अनुसार बजट बना सकें। अपनी इनकम का अनुमान लगाएं। आप अगले वर्ष में कितना रेवेन्यू अर्जित करने की उम्मीद करते हैं? यह कई कारकों पर निर्भर करेगा, जैसे कि आप कितने उत्पाद बेचते हैं, आप क्या प्राइस लेते हैं और आपके द्वारा किए जाने वाले marketing और बिक्री के प्रयास। एक बजट बनाएं। बजट एक योजना है कि आप अपना पैसा कैसे खर्च करेंगे। यह आपकी प्रोजेक्टेड इनकम और एक्सपेंसेस पर आधारित होना चाहिए। अपनी प्रोग्रेस को ट्रैक करें। एक बार जब आप एक वित्तीय योजना बना लेते हैं तो यह महत्वपूर्ण है कि आप अपनी प्रोग्रेस को ट्रैक करें ताकि आप देख सकें कि आप कैसे काम कर रहे हैं और आपको किन बदलावों की जरूरत है। अपने प्लान की रेगुलर समीक्षा करें। आपकी वित्तीय योजना एक लाइव डॉक्यूमेंट होना चाहिए जिसकी आप नियमित रूप से समीक्षा करते हैं। इससे आपको यह सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि यह अभी भी रेलेवेंट है और यह आपके लक्ष्यों को प्राप्त करने में आपकी मदद कर रहा है। यहाँ आपके Ayurvedic franchise business के लिए वित्तीय योजना बनाने के लिए कुछ अतिरिक्त सुझाव दिए गए हैं। प्रोफेशनल की मदद लें। यदि आप वित्तीय नियोजन से परिचित नहीं हैं, तो प्रोफेशनल मदद लेना एक अच्छा विचार है। एक वित्तीय सलाहकार आपको एक योजना बनाने में मदद कर सकता है जो आपकी विशिष्ट जरूरतों और लक्ष्यों के अनुरूप हो। रियलिस्टिक बने।
अपने लक्ष्य निर्धारित करते समय और अपने खर्चों का अनुमान लगाते समय रियलिस्टिक होना महत्वपूर्ण है। अपने लक्ष्य बहुत ऊंचे न रखें, नहीं तो आप निराश हो सकते हैं। फ्लेक्सिबल बने। चीजें हमेशा योजना के अनुसार नहीं होती हैं, इसलिए फ्लेक्सिबल होना महत्वपूर्ण है। अपनी योजना में आवश्यकतानुसार एडजस्टमेंट करने के लिए तैयार रहें। हार न मानें। वित्तीय योजना बनाना और उस पर टिके रहने में समय और प्रयास लगता है। यदि आपको तुरंत परिणाम नहीं देखते हैं तो हार न मानें। बस कड़ी मेहनत करते रहें और आप अंततः अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर लेंगे। इन टिप्स का पालन करके आप अपने Ayurvedic franchise business के लिए एक वित्तीय योजना बना सकते हैं, जो आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करेगी।